पूरी दुनिया में पंछियों के दस हज़ार से ज़्यादा प्रजातियाँ पाई जाती हैं। सभी के वही पंख वही पंख और वही पंजे, वही गर्दन होती है, लेकिन इन्हीं में से एक ऐसा पक्षी है जिसकी अलग पहचान है, जो आप, जो आसमान को सीना, आसमान का सीना चीर कर हज़ारों मीटर 120 मीटर प्रति घंटे की रफ्तार से उड़ते हुए, जो खुद से भी कई गुना वज़न से, वज़न के शिकार को भी अपने पंजों में लेकर उड़ जाता है और इसीलिए उसे पक्षियों का राजा कहा जाता है, जिसे हम बाज के नाम से जानते हैं। और एक बाज इतना ऊँचा मुकाम हासिल करता है अपनी ट्रेनिंग और अपनी पुनर्जन्म की वजह से, जिस उम्र में बाकी पंछियों के बच्चे चिचिहाना सीखते हैं, उस उम्र में एक मादा बाज अपने बच्चों को पंखों में दबोच कर हज़ारों मीटर ऊपर आसमान को ऊंचाई में उड़ जाता है। उसे ये बताने के लिए कि तेरा जन्म आसमान का सीना चीर कर सबसे ऊपर उड़ने के लिए हुआ है, तेरा जन्म पंछियों का बादशाह बनने के लिए हुआ है। हज़ारों मीटर ज़मीन से हज़ारों ज़मीन से हज़ारों मीटर ऊपर ले जाकर मादा बाज उसे अपने पंजों से छोड़ देती है और यहीं से शुरू होती है उसकी हाई रिस्क ट्रेनिंग। वो चूजा ज़मीन की तरफ़ तेज़ी से गिरने लगता है, थोड़ा नीचे आता है तो उसे उसकी पंख खुलने लगते हैं, नीचे आते आते वो पंख फड़फड़ाने लगता है, लेकिन वो अभी तक उड़ना नहीं सीखा। वो ज़मीन से कुछ ही मीटर ऊपर होता है, ऐसा लगता है कि कुछ ही सेकंड में इसका जीवन समाप्त हो जाएगा, लेकिन अचानक एक पंजा उसे अपनी गिरफ्त में लेता है और वापस आसमान में उड़ जाता है। वो पंजा होता है उसकी माँ का जो उसके पीछे उड़ रही थी। इसकी, उसकी यह ट्रेनिंग तब तक चलती रहती है जब तक वह उड़ना नहीं सीख जाता है। तब तक उम्र लगभग सत्तर, बाज की उम्र लगभग सत्तर साल की होती है। जब वह चालीस साल का होता है तो एक परेशानी उसकी ज़िंदगी में मौत बनकर आती है, जो आपके परेशानियों की तुलना में बहुत बड़ी होती है, क्योंकि चालीस साल की उम्र में बाज की चोंच इतनी मुड़ जाती है कि वह शिकार निगलने में बहुत परेशानी होती है उसे। उसके पंख भारी हो जाते हैं, छाती से चिपकने लगते हैं, जिससे उड़ना बहुत मुश्किल हो जाता है। उसके पंखे लंबे और लचीले हो जाते हैं, जिससे वह शिकार को सही रूप से कर नहीं, पकड़ नहीं पाता है। उस बाज से पास सिर्फ तीन रास्ते होते हैं। पहला वह है अपना शरीर त्याग देता है, वह अपना शरीर त्यागे, या दूसरा गिद्ध की तरह छोड़े हुए भोजन पर निर्भर हो जाए, और तीसरा है सबसे कठिन रास्ता अपने आप पुनः विस्थापित करने का, फिर से आसमान का सीना चीर कर उड़ाने, उड़ने का, और वही तीसरा रास्ता वो चुनता है और अपनी पास की सबसे ऊँची चोटी पर पहुँच जाता है। वहाँ पर अपना घोंसला बनाता है और फिर शुरू होता है परेशानी को जड़ से उखाड़ कर फिर आसमान में उड़ने का सफ़र।
वो अपनी चोंच को चट्टान पर मार मार कर तोड़ देता है, लहूलुहान हो जाता है और इंतज़ार करता है फिर से नई चोंच उगाने का। उसके बाद नई चोंच से अपने पंखों को काट देता है और फिर इंतज़ार करता है पंखों को उगाने का। उसके बाद वह एक एक पंख को अपने शरीर से अलग करता है और फिर इंतज़ार करता है नए पंख उगाने का। और इस प्रक्रिया में उसे टाइम लगता है पूरे पाँच महीने का। वो फिर से तैयार हो जाता है आसमान का सीना चीर कर उड़ने के लिए। जो तीन रास्ते बाज के पास होते हैं, वही तीन रास्ते आपके पास भी होते हैं। लेकिन कुछ लोग पहले रास्ते को चुनते हैं और परेशानियों के बोझ तले दबकर सुसाइड कर लेते हैं। ज़्यादातर लोग दूसरे रास्ते को चुनते हैं। वो अपनी परेशानियों का बोझ पड़ते ही अपने लक्ष्य को छोड़कर एक नॉर्मल लाइफ जीने लगते हैं। और कुछ वो भी लोग होते हैं जो अपनी परेशानियों को लात मारकर अपनी मेहनत के दम पर बाज की तरह आसमान को बुलंदियों को छूते हैं। दोस्तों, बाज की ट्रेनिंग हमें बहुत बड़ी सीख देती है कि रिस्क लेना पड़े तो ले लो, लेकिन अपनी फील्ड में अपने आप को इतना ट्रेंड कर लो कि उस फील्ड में आपके ऊपर उड़ने के बारे में सोचकर ही लोगों को पसीने छूट जाए, तभी आप अपने फील्ड के बादशाह कहलाओगे।